फ्रेंड्स, उबलते हुए गर्म पानी में ना मुरमुरे डालकर देखिए, बहुत ही बढ़िया गजब की recipe बनकर तैयार होगी। हम मार्केट से ना ज़्यादा पैसे पे करके इसे खरीद के लाते हैं, लेकिन आप घर पे सस्ते में इस recipe को बनाकर तैयार कर सकते हैं। एकदम यूनिक recipe है, वीडियो का पूरा देखिएगा, आपको recipe ना बहुत पसंद आएगी। तो चलिए recipe बनाना शुरू करते हैं। इस यूनिक और चटपटी recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है murmura. अब गैस पे कढ़ाई रखेंगे, तो मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, इसमें डालेंगे पानी। दो ग्लास जितना इसमें मैंने पानी डाला है और पानी को ना गर्म होने देंगे, यानी पानी में उबाल आने देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी में उबाल आ गया है। पानी में उबाल आने के बाद अब इसमें डालेंगे मुरमुरे। दो कटोरी इसमें murmura डालेंगे। तो ये वाली कटोरी से दो कटोरी मैंने इसमें murmura डाला है। तो आप सोच रहे होंगे कि मुरमुरे को गर्म पानी में डालने की क्या ज़रूरत थी। तो गर्म पानी में डालने से क्या होता है ना, मुरमुरे बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। अगर हम इसे ठंडे पानी में डालते हैं ना तो जल्दी से सॉफ्ट नहीं होते, इसे हमें भिगो के रखना पड़ता। मुरमुरे को गर्म पानी में डाले दो तीन मिनट ही हुआ है और आप देख सकते हैं मुरमुरे ना एकदम नरम और सॉफ्ट हो गए हैं। तो इसे हम छन्नी में बाहर ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने छन्नी ले ली है, छन्नी से ना इस तरह से इसे बाहर ले लेंगे। मुरमुरे को पानी में से बाहर ले लिया है और मुरमुरे गर्म है इसलिए इसके ऊपर थोड़ा ठंडा पानी डालेंगे, जैसे कि रूम टेम्परेचर पे आ जाए। तो मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद एक चम्मच लेंगे और चम्मच से ना इस तरह से इसे दबाएंगे, जिससे कि मुरमुरे जो पानी रहेगा ना वो निकल जाएगा। तो इस तरह से ना चम्मच से दबा देना है। तो मुरमुरे के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, इस तरह से पानी को निकाल ले। थोड़ा बहुत अगर पानी रहा तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा पानी इसमें नहीं होना चाहिए। मुरमुरे में से पानी को निकालने के बाद अब लेंगे मिक्सी जार। तो यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सी जार। मिक्सी जार में मुरमुरे को डाल देंगे। murmura डालने के बाद अब इसमें डालेंगे सूजी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है। जिस कटोरी से मैंने murmura लिया था ना, उसी कटोरी से एक कटोरी इसमें सूजी डालेंगे।
सूजी
यहाँ पर आप कोई भी ले सकते हैं, बारीक वाली सूजी तो बारीक वाली सूजी भी ले सकते हैं, जो आपके पास सूजी है आप वो ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे गेहूं का आटा। दो चम्मच मैंने इसमें गेहूं का आटा डाला है। जिस चम्मच से हम खाना खाते ना, उसी चम्मच से मैंने इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा डाला है। एक चम्मच इसमें besan डालेंगे, कलर बहुत ही बढ़िया आएगा, इसलिए एक चम्मच आप इसमें besan जरूर डालें।
besan डालने से ना।
अब इसमें डालेंगे दही। तो एक कटोरी मैंने यहाँ पर दही लिया है, दही को इसमें डाल देंगे। और इसी कटोरी में मैंने दो तीन चम्मच जितना पानी डाला है और पानी को इसमें डाल देंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस दो तीन चम्मच जितना मैंने इसमें पानी डाला है। तो जिस कटोरी से मैंने murmura लिया था ना, उसी कटोरी से मैंने यहाँ पर दही लिया है। तो माप के लिए आप कोई भी एक कटोरी या कप ले ले, उसी से सारी चीज़ें माप कर ले। अब इसे हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का हमें इसे पीस लेना है। जितना अच्छा आप इसे पीसोगे ना, उतनी ही बढ़िया और recipe बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का ना स्मूथ बैटर होना चाहिए। अब इसे एक बाउल में ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें से ले लेंगे।
इसमें लेने के बाद थोड़ा सा बैटर मिक्सी जार में लगा हुआ है तो इसमें मैंने दो तीन चम्मच जितना पानी डालकर घुमा लिया है। इसे इसमें डाल देंगे। मैंने इसमें दो तीन चम्मच जितना ही पानी डाला है, ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालना है। पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हमने सूजी डाली है तो सूजी फूलेगी तो थोड़ा गाढ़ा होगा। तो अगर बाद में पानी की ज़रूरत होगी तो बाद में से हम पानी डालेंगे, लेकिन अभी ज़्यादा पानी नहीं डालना है, क्योंकि पहले से हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, इसे हमें गाढ़ा ही रखना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह का ना गाढ़ा रखना है। अब इसे ढककर दस मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। तब तक हम पास में चटपटी चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है वन फोर्थ कप भुना हुआ चना। इसे मिक्सी जार में डाल देंगे और तीन चार चम्मच इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा। अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो आप इसमें सूखा नारियल भी डाल सकते हैं। थोड़ा इसमें हरा धनिया डाल देंगे, थोड़ी सी अदरक। और हाँ, अगर आपके पास भुना हुआ चना नहीं है तो आप भुने हुए चने की जगह पे ना कच्ची मूंगफली को रोस्ट करके भी ले सकते हैं। दो तीन इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे, तो मैंने इसमें तीन हरी मिर्ची डाल दी है। थोड़ा इसमें इमली डाल देंगे। अगर आपके पास इमली नहीं है तो आप इमली की जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं। थोड़ा इसमें नमक डाल देंगे, तो मैंने इसमें थोड़ा सा सफ़ेद नमक, थोड़ा सा काला नमक डाला है और आधा कप इसमें पानी डालकर इसे पीस लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह का हमें इसे पीस लेना है। इसे एक बाउल में बहा ले लेंगे और देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका कलर आया है। बहुत ही बढ़िया चटपटी ये चटनी बनकर तैयार हुई है। अब इसमें तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने तेल को गर्म करके ले लिया है। गरम तेल में डालेंगे थोड़ा सा राई और राई को अच्छे से चटकने देंगे। थोड़ा सा इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता और लाल मिर्ची और चटनी में तड़का लगा लेंगे। तो इस तरह से आप चटनी में तड़का ज़रूर लगाएं, चटनी ना बहुत ही टेस्टी लगती है। इस चटनी को आप किसी भी डिश के साथ एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया टेस्टी चटपटी चटनी बनकर तैयार होती है। एक बार इस तरह से आप चटनी बनाकर ज़रूर देखिएगा, आपको चटनी ना बहुत पसंद आएगी। और इस चटनी को आप गाढ़ा पतला अपने हिसाब से रख सकते हो। अब हम नाश्ते की तैयारी कर लेते हैं। तो बैटर को रखे दस मिनट हो गया है, ढक्कन को हटा लेंगे और इसे ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ज़्यादा गाढ़ा नहीं है तो इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको लगे कि थोड़ा गाढ़ा हुआ है तो आप इसमें दो तीन चम्मच जितना पानी डालें। और अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। ज़्यादा सोडा इसमें नहीं डालना है, बस एक चौथाई चम्मच ही बेकिंग सोडा डालना है। और थोड़ा सा इसके ऊपर पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से इसे फेंटना है। जैसे जैसे आप फेंटोगे ना, आप देखोगे कि हल्का हो गया है। डोसे का बैटर बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन इसे आप झटपट से बनाकर रेडी कर सकते हो।
और यहाँ पर आप
देख सकते हो इस तरह का ना बैटर बनाकर तैयार करना है, नहीं ज़्यादा गाढ़ा नहीं ज़्यादा पतला। डोसे का बैटर कैसा होता है बिल्कुल वैसा ही बैटर हमें बनाना है। अब गैस पे डोसे का तवा रखेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और तवे को ना ऑयल से ग्रीस कर लेना है। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस एक बार तवे को ना आप ग्रीस कर लोगे ना तो जो हमारा नाश्ता है ना एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। इसलिए तवे को एक बार ग्रीस ज़रूर करें।
अब तवा जैसे ही गर्म होगा ना तो इसके टेम्परेचर को लो करने के लिए इसके ऊपर पानी के छींटे ज़रूर मारिए। दो तीन बार पानी के छींटे मारेंगे। देखिए पानी के छींटे कैसे इधर उधर उछल रहे हैं, मतलब तवा ज़्यादा गर्म है तो इसके टेम्परेचर को हमें थोड़ा लो करना है। जैसे ही पानी सूख जाएगा, एक चम्मच भर के बैटर सेंटर में इस तरह से डाल देना है और जैसे हम dosa फैलाते हैं ना, वैसे इसे फैला लेना है। बहुत ही आसानी से बन जाएगा और ये मत सोचिएगा कि dosa बनाने में आपको कोई भी दिक्कत आने वाली है, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और एकदम क्रिस्पी dosa बनकर तैयार होगा। जैसे ही ऊपर से हल्का सा सूख जाए तो इसके ऊपर ना थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो ज़्यादा तेल नहीं डालना है, बस थोड़ा सा इसके ऊपर तेल डालना है। तेल डालने के बाद तवे को ना इस तरह से थोड़ा सा घुमा लेंगे। तो इस तरह से तवे को हल्का सा घुमाना, इससे क्या होगा ना, तेल अच्छे से पूरे में लग जाएगा। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है, मीडियम फ्लेम पर हम इसे बनाएँगे। जिन लोगों को dosa बनाना मुश्किल लगता है ना, वो इस तरह से इंस्टेंट बैटर से dosa फटाफट से बना सकते हैं। और ये देखिए अपने आप ये तवे को छोड़ने लगेगा। इसकी लेयर देखिए कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है और कितना बढ़िया इसका कलर आया है।
तो जैसे बढ़िया।
बढ़िया कलर आएगा, इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया और क्रिस्पी dosa बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरह से हम और भी बना लेंगे। तो एक और मैं आपको dosa बना के बता रही हूँ। तो अभी हमें तवे को ना ग्रीस नहीं करना है क्योंकि तवा पहले से ही ग्रीस है। बस इसके टेम्परेचर को लो करने के लिए इसके ऊपर ना थोड़ा सा पानी छिड़क ले और पानी छिड़कने के बाद जब पानी सूख जाए तो इस तरह से ना डोसे का बैटर इसके ऊपर डालकर इसे फैला ले। जब भी नया dosa बनाए तो पहले ना तवे पे थोड़ा सा पानी छिड़क के ठंडा कीजिए, उसके बाद ही dosa बनाए तो dosa ना बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होंगे। और जब ऊपर से हल्का सा सूख जाए तो थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगा ले। आप देख सकते हैं इस तरह का बढ़िया कलर आने तक हमें इसे सेक लेना है और दूसरी साइड इसे बिल्कुल भी नहीं सेकना है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है और एकदम क्रिस्पी dosa बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरह हम सभी dosa को बनाकर तैयार कर लेंगे। क्या आपने कभी सोचा था कि मुरमुरे से इतने क्रिस्पी dosa झटपट बनकर तैयार हो सकते हैं? बहुत ही बढ़िया ये dosa बनकर तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स, इंस्टेंट नाश्ता बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी dosa बनकर तैयार हुआ है। खाने में लाजवाब है। एक बार इस recipe को आप जरूर ट्राई करें, आपको recipe ना बहुत पसंद आएगी। इसे मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी dosa बनकर तैयार हुआ है। और इसके पास ना आप ये वाली चटनी जरूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। उम्मीद करती हूँ आपको recipe पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.